lockdown की अवधि अभी समाप्त नहीं हुई है, उसको कुछ समय के लिए और बढ़ाया गया है और एक तारीख से स्कूल ओपन हो रहे हैं। एम्प्लॉयीज़ को, सभी टीचर्स को, अध्यापकों को और जितने भी एम्प्लॉयीज़ हैं उन सभी को एक तारीख से अपने स्कूल अटेंड करने हैं फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस के साथ, रोस्टर के साथ। और ऐसी स्थिति में हो सकता है कई एम्प्लॉयीज़ को एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए हो सकता है डिस्ट्रिक्ट चेंज करने पड़े या शहर या गांव आपस में बदलने पड़ते हैं। ऐसी स्थिति में जब वो मूव करते हैं, सड़क से मूव करते हैं, तो वहाँ पे अगर वो डिस्ट्रिक्ट चेंज करते हैं या अपने ही डिस्ट्रिक्ट में वो बाहर जाते हैं तो lockdown की वजह से उनसे पूछताछ हो सकती है। और ऐसी स्थिति में ज़रूरी हो जाता है कि सभी के पास e pass हो। e pass का होना बहुत ज़रूरी है। e pass को प्राप्त करना बहुत आसान है। विद इन फाइव मिनट्स आपका e pass आपको अप्रूव होके मिल जाएगा। उसके लिए कुछ एक स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं, कुछ एक पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, कुछ एक डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अगर वो होंगे तो तुरंत आपका e pass अप्रूव हो जाएगा और आपको मूवमेंट में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, सबसे पहले उनकी बात करते हैं। आपके पास आपका आधार कार्ड और आधार कार्ड का नंबर, उन दोनों की फ़ोटो होंगी तो अच्छी बात है, वो दोनों होना ज़रूरी है। या आप ड्राइविंग लाइसेंस को भी एज ए पहचान पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, परंतु मैं यहाँ पे रेकमेंड करूँगा कि आधार कार्ड हो तो सबसे अच्छा है। तो आप आधार कार्ड की फ़ोटो अपने मोबाइल के अंदर रख सकते हैं क्योंकि उसको बाद में अपलोड करना पड़ेगा। और आधार कार्ड का ओटीपी जिस नंबर पे आता है वो नंबर भी आपके पास उपलब्ध होना चाहिए ताकि उस ओटीपी को आप भर सकें और आगे फॉर्म को कंप्लीट कर पाएँ। और अक्सर ये होता है कि बहुत सारे अध्यापक साथी एक साथ मिलकर कारपूलिंग करते हैं, वो एक दूसरे के साथ मिलकर व्हीकल अरेंज करते हैं ताकि तीन चार लोग उसमें जा पाए। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए आपको जितने भी एम्प्लॉय, जितने भी साथी, जितने भी मित्र आपके हैं वो साथ जा रहे हैं, उनके लिए भी आपको उसी पास के अंदर अप्रूवल मिल जाता है। कैसे करेंगे वो सारे स्टेप्स मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। चलिए देखते हैं। e pass के लिए जो ई दिशा की वेबसाइट है उसके ऊपर आपको जाना है। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है, वहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके इस वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। अब वेबसाइट के ऊपर जाते ही आपको इस तरह का ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें सबसे पहले आपको कैटेगरी ये ऑटोमेटिकली फील्ड मिलेगा। सब कैटेगरी में आप सेलेक्ट करें वहाँ पे government employee, any state and central जो भी है उसको सिलेक्ट करें गवर्नमेंट एम्प्लॉय को। पास रिक्वायर्ड फ्रॉम, क्योंकि आप एक जून से स्कूल अटेंड कर रहे हैं तो एक जून यहाँ पे करें। Pass required up to automatically government employees के लिए स्कूल के लिए जैसे आप कर रहे हैं तो ये ऑटोमेटिकली आपकी डेट पंद्रह दिन आगे तक कर देगा। अदरवाइज़ आप यहाँ पे करके रखें, अपनी तरफ से कोई भी डेट सेलेक्ट कर लें, वो ऑटोमेटिक रहेगा। आप करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद पर्पज़ क्या रहेगा तो इसमें आप लिख दें to attend office and so on, इस तरह का जो भी है, जो भी पॉइंट है।
उसके बाद व्हीकल टाइप, आप किस तरह के व्हीकल में जा रहे हैं, तो अगर आप कार लेके जा रहे हैं तो फोर व्हीकल, फोर व्हीलर के लिए यूज़ करें। अगर आप मोटर बाइक के ऊपर, बाइक के ऊपर जा रहे हैं तो टू व्हीलर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑप्शंस यहाँ पे अलग-अलग आपको मिलेंगी। उसके बाद नीचे आपको उस व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है जिस व्हीकल में आप जाएंगे। ये ध्यान रखिए, पास व्हीकल के लिए है और उस व्हीकल में सवार लोगों के लिए है, इसलिए वो डिटेल सारी ठीक भरे। अब यहाँ पे movement from and movement to, ये दोनों ऑप्शन आप फिलअप कर दें। आप कहाँ से जा रहे हैं और कहाँ के लिए जा रहे हैं। उसके बाद आपकी पर्सनल डिटेल्स आपको यहाँ पे भरनी है, name, age, gender, mobile number और ईमेल। आधार नंबर यहाँ पे भरें और आइडेंटिटी टाइप जैसे मैंने बताया आधार भरते हैं तो इजी रहता है क्योंकि उसी का फ़ोटो आपको अपलोड करना है, इजी अप्रूवल मिल जाता है। तो यहाँ पे आइडेंटिटी नंबर फिर आधार नंबर दोबारा से आपको एंटर करना है अगर आपने आईडी टाइप आधार भरा है तो। अदरवाइज आप ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह जो भी भरते हैं आपको वो डिटेल्स यहाँ पे एंटर करनी पड़ेगी। उसके बाद आपका प्रोफेशन क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, वो डिटेल्स आपको यहाँ पे भरनी है। और उसके बाद आपका जो रेजिडेंशियल एड्रेस है वो आपको भरना है। साथ ही कुछ मेडिकल डिटेल्स भरनी है। अगर आपको इनमें से कोई भी दिक्कत आपको महसूस हो रही है तो उसको टिक कर दें। अगर कोई भी दिक्कत आपको इसमें से नहीं है तो नन के ऊपर क्लिक करें। अब ये दो नीचे स्टेप्स हैं, इन, इनको और आपको फिलअप करना है। जैसे पहला है, do you have a smartphone and you downloaded the Aarogya Setu mobile app. तो आप आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें, वो वैसे भी अच्छा है, ज़रूरी होना चाहिए सभी के पास प्रेजेंट टाइम में, तो वो आप ज़रूर डाउनलोड कर लें। उसके बाद had Covid test been conducted on you on your family, तो आप यस अगर होगा तो आप उसको उसकी डिटेल्स यहाँ पे भरनी है, किस डेट में कब आपका हुआ है टेस्ट, और अदरवाइज़ आपका नो है तो नो सेलेक्ट कर दें, यस है तो आपके डिटेल्स और मेडिकल टेस्ट के रिजल्ट को सारी डिटेल एंटर करनी है, नो है तो आपको कुछ और डिटेल्स एंटर नहीं करनी। अब देखिए यहाँ पे अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप दो या तीन या चार साथी मिलके जा रहे हैं तो उन जो भी साथी आपके साथ जा रहे हैं, जो भी अध्यापक साथी हैं या जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स आपको यहाँ पे भरनी है। उसका नाम भरना है, एज भरनी है और जेंडर भरना है। एक चीज़ ध्यान रखिए कि आधार डिटेल्स या जो ज़रूरी डिटेल्स थी जो मैंने स्टार्टिंग में बताई थी वो सिर्फ उसी की भरनी है जिस जो पास के लिए अप्लाई कर रहा है। जो एडिशनल साथी जितने भी जा रहे हैं उनका नाम, एज और जेंडर, ये तीन चीज़ें चाहिए, तीन चीज़ें सफिशिएंट हैं। जितने भी मेंबर्स आपको चाहिए वो यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं कि आपके साथ इतने डिटेल, इतने आदमी जाएंगे। अगेन यहाँ पे जैसे रिकमेंड किया गया है कि आप इन ऐप को डाउनलोड कर लें, आप पहले से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ की बजाय आप पहले से डाउनलोड करके ज़रूर रखें इस चीज़ को। उसके बाद जो ये नंबर दिखाई दे रहा है ये आपको भरना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जब आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल के ऊपर जो आधार नंबर से कनेक्ट था, जो आपने आधार नंबर यहाँ पे डाला है, उस मोबाइल के ऊपर ओटीपी आएगा और नेक्स्ट स्टेप में आपको आधार की जो फ़ोटो है वो अपलोड करनी है। तो वहाँ पे फ़ोटो अपलोड करेंगे और ओटीपी जैसे ही फिलअप करेंगे जो रिक्वेस्ट है वो वहाँ के डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में चली जाएगी और वहाँ से तुरंत within two to three minutes आपको अप्रूवल होके आ जाएगा। और इस तरीके से आपकी जो पीडीएफ फाइल आएगी उसमें आपकी सारी की सारी डिटेल्स होंगी। तो इस तरीके से आप इस पास को ले सकते हैं। अपने साथियों के साथ जब भी जाएं तो सभी का पास यहाँ पे ज़रूर बनाएं, e pass. और यहाँ पे ये पंद्रह दिन के लिए एलिजिबल होता है। जो डिटेल्स आपके पास आएंगी आप देख भी पाएंगे। और हाँ, साथ में आरोग्य सेतु ऐप को आप ज़रूर डाउनलोड करें और अपनी डिटेल्स वहाँ पे ज़रूर भरें। वो आपकी वैक्सीनेशन में भी हेल्प करती है, तो इसलिए वहाँ पे उस ऐप का हमें ज़रूर प्रयोग करना चाहिए इस तरह की जब भी महामारी होती है। तो ये था तरीका कि किस तरीके से हम e pass को पा सकते हैं। तो अपने आप को सुरक्षित रखिए, अपने साथियों को सुरक्षित रखिए, परिवार को सुरक्षित रखिए। Thank you very much.